हेलो बच्चों, आज क्लास नाइन्थ मैथमेटिक्स का एक टॉपिक हम लेके चल रहे हैं, remainder Theorem, शेषफल प्रमेय। देखिए थोड़ा टेक्निकल टॉपिक है, आगे क्लास में जाएंगे तो बहुत इसका इंपॉर्टेंट यूज भी है। देखिए सबसे पहले तो हम रिमाइंडर का मतलब होता है शेषफल, और शेषफल का मतलब क्या होता है आपको मालूम होना चाहिए कि अगर आप कोई नंबर है, मान लिया आप कह रहे हैं कि भाई सेवन को टू से भाग करते हैं तो आप कहते हैं टू थ्री जा सिक्स, और ये जो वन बचता है यही कहलाता है रिमाइंडर। ठीक है, जरा एक दूसरी बात हम करना चाहते हैं, क्योंकि हम अलजेब्रा की बात कर रहे हैं, ये तो नंबर सिस्टम हो गया, नंबर में हम बात नहीं करेंगे, हम बीजगणित की बात करने जा रहे हैं। देखिए ध्यान से, जैसे मैंने आपसे कहा कि एक्स क्यूब प्लस वन को आप डिवाइड करिए एक्स प्लस वन से, एक्स प्लस वन से डिवाइड करिए, और इसको डिवाइड करने में जो रिमाइंडर आवे, जो शेष फल आवे, वो ज्ञात करिए। जरा ध्यान से समझिएगा, ये डिवाइड करना बहुत टफ लगता है आपको, क्योंकि आप नाइन्थ क्लास में हैं और टेंथ और इंटर वालों को भी दिक्कत होती है डिवाइड में, फिर भी डिवाइड में करूंगा। देखिए जितने बार भी आप यहां ले जाओगे उसका इससे गुणा करोगे, मल्टीप्लाई करोगे, और इसके नीचे की संख्या कटनी चाहिए। यहां x की पावर थ्री है और यहां x है, हमको इसके नीचे x power three चाहिए, तो मैं कितनी बार इसको ले जाऊंगा? आप कहेंगे इसको हम एक्स स्क्वायर बार ले जाएंगे। एक्स स्क्वायर का जब x से करोगे मल्टीप्लाई तो एक्स क्यूब आएगा, और वन से करोगे तो प्लस का एक्स स्क्वायर आएगा। फिर क्या करते हैं, दोनों को माइनस कर देते हैं, पढ़ा होगा आपने, ये दोनों कट गए। अब ये उतारिए, तो पहले बड़ी पावर उतारेंगे, माइनस का एक्स स्क्वायर और प्लस का वन उतार लेंगे। अब आपको माइनस एक्स स्क्वायर काटना, चिंता मत करिएगा, ये मेथड आना तो चाहिए आपको, फिर भी इसका इजी मेथड भी है। अब आप किससे यहां ले जाएं, किससे इसको मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस एक्स स्क्वायर आए, यहां एक्स लिखा हुआ है, अगर मैं माइनस एक्स बार ले जाता हूं तो माइनस एक्स का जब एक्स से करोगे मल्टीप्लाई तो माइनस का एक्स स्क्वायर आएगा, और इसका वन से करोगे तो माइनस का एक्स आएगा। फिर आप साइन चेंज कर देंगे इसका, तो ये कट जाएगा, यहां बचेगा एक्स प्लस वन, और यहां पर प्लस वन टाइम ले जाएंगे तो एक्स प्लस वन आएगा, दोनों को माइनस करोगे कट के, शेषफल जीरो आ गया, यहां पर लिख दीजिए जीरो आ गया। तो यही तो रिमाइंडर है, यानी कि आप कहेंगे रिमाइंडर इसका क्या है, जीरो है, यानी शेषफल इसका क्या है, जीरो है। ठीक है, तो आप कहेंगे भाई शेषफल निकालने के लिए इतना भयंकर मेथड लगाना पड़ेगा तो दिक्कत होगी। जरा सावधान, तरीका देखिए क्या होता है। आपको अब इसको आप पहले कर लीजिएगा, इसको मैं रब करता हूं।
आपको जिसको डिवाइड करना है उसका कुछ नाम दे दो, जिसको भाग करना है। हमने इस एक्स क्यूब प्लस वन जो था ना, इसका नाम मैंने दे दिया पी एक्स, ठीक है। और जिससे डिवाइड करना है एक्स प्लस वन, इसका नाम दे दिया हमने क्यू एक्स, कोई भी नाम दे सकते हो। अब देखिए हमको इससे डिवाइड करना है तो आप क्या करोगे, x प्लस वन को रख दो जीरो, x की वैल्यू क्या आएगी माइनस वन, इस माइनस वन को यहां रख दो, ठीक है। तो जब यहां रखोगे तो आएगा minus one to power three plus one, ये माइनस वन प्लस वन कट के क्या आ जाएगा जीरो, और अभी शेषफल क्या आ रहा था जीरो। तो शेषफल निकालने का तरीका क्या होता है, जिससे डिवाइड करना है उसको इक्वल टू जीरो करिए, उससे x की वैल्यू निकालिए, वो यहां रख दीजिए और जीरो आ जाता है, या जो भी वैल्यू आ जाती है वो आपका रिमाइंडर होगा, वो आपका शेषफल होगा, ठीक है। अब बात करते हैं 2.3 एक्सरसाइज क्वेश्चन की। बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि बहुत डिटेल आपके यहां दिया भी नहीं हुआ है, टेंथ क्लास में थोड़ा डिटेल इसका है, वहां बात आपसे की जाएगी। 2.3 का पहला क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन देखिए, इसमें एक पॉलिनॉमियल दिया है, एक बहुपद दिया है, इसका नाम हम क्या रखेंगे, px is equal to क्या दिया है, x cube, x cube plus three x square, three x square plus three x plus one, ये पी एक्स है। और कह रहे हैं कि इसको निम्नलिखित से भाग देने पर शेषफल ज्ञात कीजिए। Find the remainder when this is divided by, कुछ संख्याएं दी हुई हैं। पहला ये कह रहे हैं, पहला पार्ट कि इसको डिवाइड करना है x प्लस वन से डिवाइड करना है, x प्लस वन से इसको भाग करिए। तो एक तो तरीका मैंने अभी बताया भाई, इसको डिवाइड कर दो, ठीक है। दूसरा तरीका ये होता है, तो हम क्या करेंगे, पुटिंग रखने पर x plus one is equal to zero, कहां पर रखेंगे हम, वन में। तो x की वैल्यू क्या आएगी, माइनस वन आएगी। कहां रख दें, इन वन, इन वन। इक्वेशन नहीं कह सकते, समीकरण नहीं कह सकते। देखिए x को माइनस वन रखिए, यहां भी आप रख सकते हैं, या आप ऐसा करो पी एक्स क्यू एक्स के चक्कर में ना पड़ो, आप इसको ऐसे ही रख दो, वन में रख दिए। ये है गिवन पॉलिनोमियल है, दिया गया बहुपद है, इसको लिख देंगे गिवन पॉलिनोमियल, गिवन पॉलिनोमियल दिया गया बहुपद, दिया बहुपद।
ये दिया हुआ है, ठीक है। अब माइनस वन को यहां रखिए उठा करके, देखिए जब माइनस वन को यहां रखोगे तो क्या, क्या बन जाएगा, minus one to power three plus three minus one to power two plus three into minus one plus one. अब तो अर्थमेटिक है, minus one to power three क्या आएगा, माइनस वन आएगा, माइनस वन का स्क्वायर वन होगा, वन का थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो प्लस का थ्री आएगा, ये माइनस का थ्री आएगा, प्लस का वन आएगा। तो देखिए थ्री माइनस थ्री कट जाएगा, वन माइनस वन कट जाएगा, ये क्या आएगा, जीरो। यही आपका रिमाइंडर है, ठीक है, यही आपका शेषफल है। फिर आपका सेकेंड पार्ट क्या कह रहा है, सेकेंड पार्ट कह रहा है कि आप किससे डिवाइड करो, x minus one by two. तो फिर वही करेंगे, x minus one by two को क्या रखेंगे, जीरो रखेंगे। तरीका सेम होगा, x की वैल्यू क्या रखेंगे, वन बाई टू, कहां रखेंगे, इन वन, पुटिंग, पुटिंग सब में लिखेंगे रखने पर, पुटिंग का मतलब होता है x minus one by two बराबर जीरो रखने पर, ठीक है। तो इन वन, वन में रख दो उठा करके, रखो यहां, तो क्या आएगा, one by two to power three plus three into one by two की power two plus three into one by two plus one. एक सेकेंड जरा देखना है, ये कैमरे में पूरा कवर हो रहा नहीं हो रहा है, हाँ ठीक है। तो इसको लिखेंगे तो ये वन बाई एट आएगा plus three into one by four आएगा प्लस थ्री अपान टू आएगा प्लस वन आएगा। एट यहां पर एलसीएम ले लीजिए तो यहां वन आएगा, चार दूनी आठ, छह हो जाएगा, प्लस ये दो चौको आठ, चार तीन बारह हो जाएगा, प्लस आठ हो जाएगा, तो क्या आएगा, बारह आठ बीस, छह छब्बीस सत्ताईस बटे आठ, सत्ताईस बटे आठ, ये आपकी वैल्यू आएगी, ठीक है। इसके बाद क्या कह रहे हैं आपसे, तीसरा पार्ट आपसे कह रहे हैं इसको x से डिवाइड करो, जिससे डिवाइड करना है, जिससे भाग करना है, उसको आपको जीरो रखना है। क्या रखना है उसको, उसको जीरो रखना है, उससे जो x की वैल्यू आएगी वो आपको वन में रखना है। देखिए थर्ड पार्ट कह रहे हैं आप x से डिवाइड करो, थर्ड पार्ट, तो क्या करेंगे आप, पुटिंग यानी रखने पर x बराबर जीरो, कहां पर, इन वन। इसको एक्सप्रेशन लिख सकते हैं, इन बहुपद एक में रखने पर, जरा रखो जीरो यहां पर, तो ये तो जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो आ जाएगा, तो वन बचेगा। क्या वैल्यू आ गई, वन। फोर्थ पार्ट देखिए क्या बता रहा है, फोर्थ पार्ट कह रहा है x प्लस पाई, तो फोर्थ पार्ट में क्या करेंगे, पुटिंग वही रहेगा। देखिए इसी में पार्ट चेंज कर देते हैं, क्या पुटिंग करेंगे, x plus pi को रख देंगे जीरो, यानी x की वैल्यू क्या आएगी, माइनस पाई। कहां रखेंगे, इन वन, वन में रख दो माइनस पाई, क्या हो जाएगी, माइनस पाई की power three plus three into minus pi की power two plus three into minus pi plus one. देखो पाई एक वैल्यू होती है, आपने वृत्त का समीकरण वो पढ़ा होगा, क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, वही पाई है। तो चूंकि ये हो जाएगा माइनस पाई की power three plus three pi square minus three pi plus one. चूंकि इसमें कोई कैलकुलेशन नहीं होने वाला है तो यही आपका शेषफल होगा, यही आपका रिमाइंडर होगा, ठीक है। इसके बाद आपसे क्या कह रहा है, ये तो आपका फिफ्थ पार्ट हो गया। कौन सा पार्ट है, फिफ्थ या थर्ड, कौन सा है ये, ये फोर्थ पार्ट था। फिफ्थ पार्ट देखिए क्या कह रहा है, फिफ्थ पार्ट कह रहा है कि इसको डिवाइड करो फाइव प्लस टू एक्स से। तो क्या करेंगे, जिससे भाग करते हैं, जिससे डिवाइड करते हैं उसको जीरो कर देते हैं, ठीक है। तो क्या करेंगे, पुटिंग, क्या पुटिंग करेंगे आप, वैसे पुटिंग वर्ड गलत होता है, सब्स्टिट्यूटिंग वर्ड होता है, लेकिन मैथमेटिक्स में थोड़ा बहुत चलता है। फाइव प्लस टू एक्स बराबर जीरो, एक्स की वैल्यू क्या आएगी, माइनस फाइव बाई टू। कहां रखेंगे, इन एक्सप्रेशन वन, वन में रख देते हैं, बहुपद एक में रखो, ठीक है। यह क्या आएगा, माइनस फाइव बाई टू की power three plus three into minus five by two की power two plus three into minus five by two plus one. ये क्या आएगा, देखिए माइनस तीन बार मल्टीप्लाई किया तो माइनस में आएगा पचम पच्चीस पचम एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस बटे आठ प्लस आएगा पचम पच्चीस या पचहत्तर, पचहत्तर बटे चार माइनस पंद्रह बटे दो प्लस वन। यहां एलसीएम क्या हो जाएगा, लघुत्तम इसको कहते हैं, आठ हो जाएगा, यहां लघुत्तम हो गया आठ, यहां माइनस का एक सौ पच्चीस आएगा प्लस चार से इसको डिवाइड करोगे, चार दूनी आठ, पचहत्तर को दो से गुणा करोगे प्लस एक सौ पचास आएगा, एक सौ पचास आएगा माइनस ये दो से करोगे चार बार आएगा, पंद्रह चौको साठ आएगा और प्लस का आठ आएगा। देखिए माइनस का 125, कहीं कैलकुलेट कर लेते हैं, माइनस 125 ये है और माइनस का 60 ये है, कितना हो जाएगा पांच छह दो आठ और एक सौ पचासी माइनस का होगा और एक सौ अट्ठावन प्लस का हो जाएगा, दोनों घट जाएंगे तो पंद्रह में आठ गया तीन, आठ पांच नहीं सॉरी पंद्रह में आठ गया, सॉरी क्या बोल रहा हूं, सात, और यहां बचेगा आपका सात पांच गया दो, तो माइनस का सत्ताईस आएगा, माइनस का सत्ताईस बटे आठ।
आठ आएगा, एक बार चेक कर लीजिएगा, आठ यहां होगा, हाँ ठीक है, सत्ताईस बटे आठ आएगा। तो इस प्रकार से ये पहला क्वेश्चन हो गया, ठीक है। इसके बाद देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये पहले के सब पार्ट है, इसको कैलकुलेशन आप अपने आप करिएगा और बाद में चेक करिएगा कि हमने क्या लगाया है। पहले ना नोट करना शुरू कर देना कि मास्टर जो लगाया वही नोट कर लो। सेकंड क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि एक बहुपद दिया गया है, गिवन पॉलिनोमियल, गिवन पॉलिनोमियल दिया गया बहुपद, इसका नाम क्या होगा, बहुपद। क्या दिया गया है देखिए, दिया गया है x cube minus a x square, x cube minus a x square plus six x minus a, plus six x minus a. ये कह रहे हैं divided by x minus a, तो वो किससे डिवाइड करना है इसको, एक्स माइनस ए। तो हम क्या करेंगे, पुटिंग, अच्छा इसको नाम नंबर दे दो one, putting x minus a बराबर जीरो, यानी x is equal to a in one, one में रख दो, जो वैल्यू आएगी वो आपका रिमाइंडर होगा, वो आपका शेषफल होगा। रख दो यहां पर, तो क्या आएगा, a cube minus a into a square plus six into a minus a, तो क्या हो जाएगा, a cube minus a cube plus six a minus a, ये कट जाएगा, तो ये क्या आएगा, फाइव ए। तो ये आपका रिमाइंडर हुआ, ठीक है। इसके बाद अगला देखिए थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है, थोड़ा कैलकुलेशन ध्यान से करिएगा क्योंकि ये अलजेब्रा है और अलजेब्रा में प्लस माइनस का बहुत महत्व होता है। Check whether seven plus three x is the factor of this. देखिए जरा ध्यान से समझिएगा, अगर मैं कहूं कि सिक्स को टू से डिवाइड करिए तो आप कहेंगे टू थ्री जा सिक्स, शेषफल एंड रिमाइंडर जीरो आ गया, ठीक। हमने कहा सेवन को डिवाइड करिए टू से, तो आपने कहा टू थ्री जा सिक्स, रिमाइंडर वन आ गया। क्यों भाई, यहां रिमाइंडर जीरो क्यों आया, यहां रिमाइंडर वन क्यों आया? क्योंकि टू की टेबल में सिक्स आता है, टू का जब पहाड़ा पढ़ते हो सिक्स आता है, यानी कि टू जो है वो सिक्स का गुणनखंड है, यानी कि फैक्टर है, लेकिन सेवन का नहीं है। तो अगर हमसे ये कहें कि बताओ कि ये चीज इसका फैक्टर है, तो आप सिंपली रिमाइंडर निकालिए और रिमाइंडर अगर जीरो आ जाता है तो आप कहेंगे फैक्टर है। तो अब जैसे यहां पर दिया है three x cube plus seven x, question number three है, गिवन पॉलिनोमियल है, गिवन पॉलिनोमियल है, दिया गया बहुपद, क्या बहुपद गिवन है? ये गिवन है आपका three x cube plus seven x, और कह रहे हैं भाई इसको आप x seven plus three x से इसको डिवाइड करो, तो ये तो वन हो गया। तो यहां पुट क्या कर देंगे हम, putting seven plus three x बराबर जीरो, तो x की वैल्यू क्या आएगी, minus seven upon three in one, one में रखते हैं। अगर ये रखने के बाद, ये रखने से क्या आपको मिलता है, तो आप कहेंगे इसे रखने के बाद हमको रिमाइंडर मिलता है। अगर ये रखने के बाद इसकी वैल्यू जीरो आ जाती है तो ये इसका गुणनखंड है, ये इसका फैक्टर है। अगर जीरो नहीं आती है तो इसका गुणनखंड नहीं है। रख देते हैं, रखिए यहाँ पर three into minus seven minus seven upon three की power three plus seven into minus seven upon three. देखिए थ्री इंटू इसका मल्टीप्लाई करिए तो सात सते उनचास इंटू सात, सात नियम तिरसठ, सचों अट्ठाईस, अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस बत्तीस तैंतीस चौंतीस, तीन सौ तैतालीस, तो आएगा माइनस का तीन सौ तैतालीस बटे सत्ताईस और माइनस का seven seven forty nine by three, तीन नवा सत्ताईस से कट जाएगा, नौ बार जाएगा। यहां पर आप क्या करेंगे, नौ लेंगे एलसीएम, तो आएगा माइनस का तीन सौ तैंतालीस और माइनस का ये तीन बार जाएगा, तीन नवा सत्ताईस और तीन चौक बारह एक तेरह एक चौदह, तो आएगा माइनस का सात तीन दस, चार चार आठ एक नौ, तीन एक चार, चार सौ नब्बे बटे नौ। ये जीरो के बराबर नहीं है, इसका मतलब ये इसका फैक्टर नहीं है, ये इसका गुणनखंड नहीं है। इस प्रकार से ये चैप्टर हो गया। Next exercise, okay, thank you.